नमस्ते भाई, देखिए मैं एक, एक बात कहना चाहता हूँ कि सिलेबस बहुत बड़ा है, अर्थमेटिक एडवांस बहुत ज़्यादा टॉपिक्स हैं और बहुत बड़े-बड़े टॉपिक हैं। तो SSC का सिलेबस बहुत बड़ा है, लेकिन क्वेश्चंस जैसे पेपर में तीस ही आने हैं तो बच्चे को आता बहुत कुछ है। मेन प्रॉब्लम आती है उसकी रिवीजन की, उसकी प्रैक्टिस की। हमेशा बच्चे एक चीज़ से डरता है, सर कहाँ से पढ़ें, कितना पढ़ें, कितना छोड़ें। कितना छोड़ें भी एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है एग्जाम में, क्योंकि पढ़ने के लिए इतने सारे रिसोर्स अवेलेबल हैं। अगर आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी लगाओगे तो आपको कम से कम प्रीवियस ईयर के ही पिछले चार सालों में जब से टीसीएस ने पेपर बनाना शुरू किया, बीस हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चंस अवेलेबल हैं और उन बीस हज़ार सारे क्वेश्चंस को लगाने का कोई फ़ायदा नहीं है। मैं एक ही बात हमेशा कहता हूं कि अगर आप किसी टीचर से पढ़ रहे हैं और आप उसको उसके कंटेंट के अलावा अगर किसी चीज़ के बेसिस पे जज कर रहे हैं तो आपका जीवन में कुछ नहीं होने वाला, और SSC में तो बिल्कुल भी नहीं होने वाला। Teacher equal to content. मैंने ऑलरेडी तीन मेंस बैच पढ़ा दिए हैं, दो हज़ार उन्नीस का, बीस में और दो हज़ार अठारह में। तो जो आपके सीनियर लोग ऑलरेडी सिलेक्टेड हैं तो आप एक बार उनसे जाके पूछिएगा। लोग कहने वाले तो कुछ भी कह देते हैं, आप किसी भी सीनियर से पूछिएगा कि वो gagan sir से या मुझसे पढ़ा या हमारा कंटेंट यूज़ किया, मेरी शीट सॉल्व की, हमारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस का कलेक्शन उसने इस्तेमाल किया, तो उसको कितना बेनिफिट हुआ। तो मेरे जो है लाइफ का बस एक ही पर्पज़ है इस मेंस बैच को लेके, लाइफ में तो और भी पर्पज़ है <laughs> मेंस बैच को लेके एक ही पर्पज़ है कि हमारे पास समय बहुत कम है सेवेंटी फाइव क्लासेस में, कि आपको ऐसा पढ़ाया जाए कि जो सेल्फ प्रैक्टिस का एक चीज बचती है ना कि आपको सेल्फ प्रैक्टिस करनी है, अपने खुद से रिसर्च वाला जो काम है वो आपका खत्म हो जाए। मतलब आपके एंड से जो रिसर्च वाला वर्क होता है ना कि अलग-अलग एग्जाम के क्वेश्चन छाटो, फिर उनको कंपाइल करो, फिर उसमें से देखो हाँ ये आजकल ट्रेंडिंग में चल रहा है, ये पेपर में आ सकता है, फिर आप उसका अंदाजा लगाओ, वो अंदाजा फेल हो जाए सही हो जाए उसकी कोई गारंटी नहीं। तो आपके रिसर्च वाला काम का जो पार्ट है उसको मैं करूंगा, मैं आपको कंपाइल करके दूंगा, आप उसको मेहनत से पढ़िए, लेकिन वो पढ़ने का काम आपका ही है, प्रैक्टिस आपको खुद ही करनी होगी। एक चीज मैं और कहना चाहता हूं कि जो मेंस वाले बच्चे वो ज्यादातर प्री क्वालिफाई करके आते हैं तो वो वीडियोस को केवल ऐसे करके देखते हैं, वैसे आपको नहीं देखना है। जब भी आप प्रैक्टिस करें, क्योंकि सारा का सारा खेल प्रैक्टिस का है, कॉपी खोलिए, प्रैक्टिस शीट आपके पास है, उनको खुद से सॉल्व करिए। जितना ज्यादा क्वेश्चंस आपकी कलम के नीचे से निकल के जाएगा उतना ही बेनिफिट होगा, लेकिन उसमें से भी सिलेक्टिव चीजें होनी चाहिए, है ना। आपको वही चीजें छांटनी जिनके पेपर में आने की उम्मीद बहुत ज्यादा है। हंड्रेड परसेंट पेपर तो कोई भी प्रेडिक्ट नहीं कर सकता, लेकिन चांसेस होते हैं कि नाइन्टी नाइन्टी फाइव परसेंट पेपर जो है ये बनेगा ही बनेगा। दो तीन क्वेश्चन तो हमेशा एग्जामिनर जो है उल्टे सीधे डालता ही। जैसे दो हज़ार इक्कीस का पेपर देखिएगा, सौ क्वेश्चंस में से पिचानवे छियानवे question as it is sheet में जो थे वो हमारे कराए हुए थे, लेकिन तीन चार क्वेश्चन सीरीज वाले ऐसे आए जिनमें बच्चे को अपना खुद का दिमाग लगाना होगा। तो पेपर में आप जाएं तो आपकी जो है एक ओवरऑल आपकी अप्रोच में डेवलपमेंट होना चाहिए, आपका जो थिंकिंग जो थॉट प्रोसेस है ना वो डेवलप होना चाहिए। तो हमारा बस ये मेंस बैच का ही पर्पस है कि जब बच्चा पेपर में जाए तो उसके सोचने का दायरा इतना बढ़ जाए कि अगर पेपर में कोई नया सवाल भी आता है, कोई लैंग्वेज बड़ी आ जाती है, किसी सवाल की कैलकुलेशन बड़ी आ जाती है, तो उसको घबराहट ना हो, वो सोच ले कि भाई अब मैं कर लूंगा, क्योंकि मेरा जो है थॉट प्रोसेस बहुत डेवलप हो चुका है। तो मेन जो हमारा फंडा है आपके ओवरऑल थॉट प्रोसेस को डेवलप करना है, कम से कम कंटेंट डिलीवर करके, क्योंकि हम आपका बहुत ज़्यादा समय नहीं ले सकते, क्योंकि आपको जीएस भी पढ़ना है, इंग्लिश भी पढ़ना है, रीजनिंग भी पढ़ना है, आपको बहुत सारा सिलेबस है पढ़ने के लिए। और हमारी कोशिश रहेगी कि एग्जाम से 10-15 दिन पहले आपको फ्री कर दिया जाए। मॉक टेस्ट की प्रैक्टिस आप खुद से करें। बच्चा कहता है सर आप मॉक टेस्ट की प्रैक्टिस भी आप ही करा दो बोर्ड पर, उसका क्या फायदा भाई? हम आपको द-, 10 मॉक टेस्ट बना के देंगे, आप उनको खुद से सॉल्व करिए। टीचर की कलम पकड़ के थोड़ा ना प्रैक्टिस करोगे, आप अपनी कलम से प्रैक्टिस करोगे। टीचर क्या है, आपको गाइड कर सकता है, जो आपके रिसर्च एंड वाला पार्ट है उसको मैं करके दूंगा, वो जी मेरी जिम्मेदारी है।